नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल जोतिश ग्रंट गंगा में। समस्याओं से आपको तुरंट के तुरंट मुक्ती मिल सकती है और उन्हीं मसालों में से एक मसाला है जीरा जिसका इस्तमाल वैसे तो आप लोग खाने के स्वाद को बढ़ाने के लिए करते हैं। लेकिन ये बात आपको पता नहीं होगी कि जीरे का अगर सही प्रकार से प्रयोग किया जाए न केवल जीवन के हर प्रकार की समस्याओं से आपको तुरंट के तुरंट मुक्ती मिल सकती है बलकि आपको साक्षात माता लक्षमी का वर्दान और आशिरवाद भी मिल सकता जोतिश शास्त्र में जीरे के कई ऐसे उपाय बताए गए हैं, जिनका इस्तमाल करके ना केवल आप अपने ग्रहों को मजबूत कर सकते हैं, बलकि जीवन में चल रही धन संबंधित परेशानियों से भी मुक्ति पा सकते हैं जोतिश शास्त्र के अनुसार जीरा जो घर के खाने का स्वाद बढ़ाने का काम करता है, अगर उसका प्रयोग जोतिश शास्त्र के अनुसार ठीक तरीके से सही मुहूर्ट पर किया जाएं, तो आपको साक्षात माता लक्षमी का इस प्रकार से वर्दान प्राप्थ हो सकता ह जिसके बाद ना केवल आपके जीवन से धन संबंधित परिशानिया खत्म हो जाएंगी बलकि आपको माता लक्षमी जी का वो वर्दान और वो आशिरवाद मिलेगा जिसके बाद आपके जीवन काल में हमेशा धन की वर्षा होती रहेंगी, आपके जीवन में धन आने के सारे रास्ते खुल जाएंगे। प्रकार से आपका साथ देना शुरू कर देता है, जिसके बाद आप जिस कार्य को भी शुरू करते हैं। उस कार्ड में आपको सफलता मिलती है। दोस्तों मान लीजिए आपकी कुंडली में वास्तुदोश है, मंगल दोश है, सनी दोश है, आपके जीवन में बहुत सारी परिशानिया हैं, जिससे आप बहुत ज्यादा तूट चुके हैं. आप अपने जीवन में यह देख रहे हैं, कि आपके जीवन में धन आना बंध हो गया है. आपको किसी ऐसी बिमारी ने जकड लिया है, जिसका आप इलाज करा करा के ठक गए हैं, परन्तु कोई लाभ नहीं मिल रहा है. सिर्फ आज के इस वीडियो को लास्ट तक अंत तक बिना भगाएं देख लीजिए, आपको हम जोतिश शास्त्र और तंत्र शास्त्र के अनुसार जीरे के उन उपायों के बारे में बताने जा रहे हैं. जिसका प्रयोग अगर आप सही मुहूर्ट पर सही तरीके से करते हैं, तो हर प्रकार की समस्याओं से आपको चुट्कियों में मुक्ती मिल जाएगी. इसलिए दोस्तों इस विडियो को बहुत ध्यान से लाश्ट तक अंत तक देखिएगा क्योंकि दोस्तों जीरा एक बहुत साधारन सी चीज है जो बड़े आराम से मिल जाती है. लेकिन इसका प्रयोग कैसे करना है आपको वो आपको पता नहीं होगा. दोस्तों एक बात का ध्यान रखिएगा. तंत्र शास्त्र में जीरे के प्रयोग को सबसे उत्तम प्रयोग बताया गया है. कहा तो यहां तक गया है कि अगर कोई व्यक्ती माता लक्ष्मी का आशिरवाद प्राप्त करना चाहता है और वो सिर्फ जीरे का प्रयोग और जीरे का उपाय माता लक्ष्मी जी के सामने सही दिन पर और सही मुहूट पर कर लें तो उस व्यक्ती को साक्षात माता लक्ष्म जी जी की कृपा आप पे और आपके परिवार पर सदैव बनी रहे, माता लक्ष्मी के आशिर्वात से आपके जीवन में धन की वर्षा हो और आपको कभी धन की कोई कमी ना हो। एक काम कीजिएगा कमेंट बॉक्स में अपनी राशी डाल दी जगह आपकी राशी के अनुसार कोई भी ऐसा उपाय होगा, इस उपाय को करके आप कोई भी लाप पा सकते होंगे। जब एक व्यक्ति कभी भी कर्ज लेता है तो मान के चलिए उसकी रातों की नींद गायब हो जाती है। वो खाना ठीक से नहीं खापाता है। उसकी इतनी परेशानिया आजाती है, जिसका अंदाजा भी नहीं लगा सकते हैं और आप भी अगर उन व्यक्तियों में से हैं, जिसने कोई कर्जा ले रखा है, तो आज आपको हम एक उपाय बताना रहे, यह उपाय अगर आपने कर लिया, तो आपके जीवन में चल रही है धन सम्बंधित परेशानिया तो आराम से खत्म हो जाएंगी, अगर आप चाहते हैं कि आपका कर्जा पूरी तरह से खत्म हो जाए, तो इस उपाय को करने के लिए आपको पांच शुक्रवार यह क्या उपाय करना होगा, अब शुक्रवार को ही दिन क्यों? तो जो शुक्रवार का दिन होता है वो माता लक्षमी को समर्पित होता है, शुक्रवार के दिन माता लक्षमी जी बहुत ही ज्यादा प्रसन्न मुद्रा में होती है, और अपने दोनों हाथों से अपने भक्तों पर क्रिपा बरसाती हैं, और यह जो उपाय हम आपको बताने पांच सप्ताह मतलब पांच शुक्रवार और पांच सप्ताह तक आप तामसिक भोजन नहीं कर सकते हैं। अब आपको एक लाल कपड़ा लेना है। लाल कपड़े में आपको एक मुठी जीरा रखना है। एक मुठी जीरा के उपर एक रुपया का सिक्का रखना है। इस लाल कपड़े को आपको मौली धागे से बांध करके एक पोटली बना लेनी है। माता लक्ष्मी जी के मंदिर चले जाएए माता लक्ष्मी के मंदिर के बाहर जो भी भिक्षुक बैठा हो यह पोटली उसको दान कर दीजिए इतना उपाय पाँच सप्ताह कर लीजिए माता लक्ष्मी जी की कृपा से आपका कर्जा पूरी तरह से खत्म हो जाएगा कि जिस कर्ज के बोज में आप लोग दबे हुए चला रहे थे उस कर्ज के बोज से आपको आराम से मुक्ती मिल जाएगी दूसरा उपाय हम आपको बताने जा रहे हैं वो है घर की बरकत का महाउपाय देखिए दोस्तों शायद ये बात आपको पता ना हो जब आपके घर की बरकत होती है आपके घर की उन्नती होती है, आपके दोस्तियार, नातेदार, रिष्टेदार आपके घर पर ऐसी नजर लगा देते हैं, जिसके बाद आपके घर की बरकत रुख जाती है, और शायद ये बात आपको ना पता हो. नजर इतनी बुरी चीज होती है, जो हरे पेड को भी सुखा देती है, और मान लीजिए आपके घर की बरकत नहीं हो रही है, आपके घर की उन्नती नहीं हो रही है, आप चाहते हैं आपके घर की बरकत हो, आपके घर की उन्नती हो, तो आपको हम एक आसान सा उपाय बताने जा उपाय अगर आप लोग ने मंगलवार की सूर्यास्त के बाद कर लिया तो दोस्त आपके घर की बर्कत भी होगी, आपके घर की उननती भी होगी, लेकिन ये तीन मंगलवार आपको करना है तीन मंगलवार करने के बाद आपके घर से सारी नकारात्मक शक्तियां खत्म हो जाएगी और आपके घर पर सकारात्मक उर्जा का वास हो जाएगा आपको एक मिट्टी का दिया लेना है, मिट्टी का दिया के अलावा अगर आप लोग पीतल का पात्र लें तो और भी ज्यादा शुब होगा उसने आपको गिन के 51 जीरे के दाने रखने है तीन काली मिर्च रखनी है, चार लॉंग रखनी है बस इतना आपको रखना है आपको ये जलाना है और इसका धुआ पूरे घर में दिखाना है तीन मंगलवार यह उपाए कर लीजिए आपके घर से सारी नकारात्मक शक्तियां खत्म हो जाएगी और आपके घर पर सकारात्मक उर्जा का वास हो जाएगा इसी प्रकार से दोस्तों अब मान लीजिये आपके उपर कोई दोश लगा हुआ है, मतलब मान लीजिये आपको किसी ने नजर लगा दी है, आप इस चीज को ले करके बड़ा परेशान है आप चाहते हैं कि इन प्रकार के दोशों से इन प्रकार की बुरी नजरों से आपको मुक्ती मिल जाए तो एक सरल से उपाय हम आपको बता दे रहे हैं देखिए यह उपाय आपको शनिवार के सूरियास्त के बाद करना है सूरियास्ट के बाद कभी भी एक ही शनिवार को कर लीजिये, आपको तुरंत ही लाभ देखने को मिल जाएगा अगर आपका जैसे नजर आपको लगी आपको अंदर से महसूस हो रहा है, आपको क्या करना है शनिवार को सूरियास्ट के बाद एक मुठी जीरा लीजिये एक मुठी जीरा लेने के बाद इसको अपने सर के उपर से बाईं और से दाईं और बहुत ध्यान से सुनिएगा दोस्तों बाए और से दाई और इस जीरो को घुमाना आपको घर के सामने जो भी आपके सड़क पड़ती है, उस सड़क के दूसरी तरफ इस जीरे को शनिवार को सूरियास्त के बाद आपको फेंक देना इतना उपाय कर लीजिए, आपके उपर जो भी नजर लगी होगी ये जीरा उस नजर को सोख करके अपने साथ ले जाएगा और आपके उपर से नजर हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी, बस इस बाद का ध्यान रखेगा, यह उपाय सिर्फ शनिवार के दिन की जाता है, दोस्तों एक बाद का ध्यान रखेगा, अगर किसी व्यक्ति का राहु के उसका साथ नहीं देगा, वो व्यक्ति कितनी ही महंत कर ले, कितना ही परिश्रम कर ले, वो कभी भी आगे नहीं जा सकता है, और राहु केतु जिस व्यक्ति का साथ देता है, वह व्यक्ति अगर गलत निर्नय भी ले ले, उस गलत निर्नय से भी उसको फाइदा पहुँचता और अगर आप चाहते हैं कि आपका राहुकेतु आपका साथ दे आप जो भी निर्नय ले उस निर्नय से आपको फाइदा पहुँचे तो आपको भगवान विश्नुजी की शरण में जाना होगा. एक बात का ध्यान रखिएगा दोस्तों किसी भी व्यक्ति के राहुकेतु का जो नियंतरन होता है वो भगवान विश्नुजी के हाथ में होता है और आपने अगर भगवान विश्नुजी को प्रसंद कर लिया है तो आपको साक्षात माता लक्षमी का भी आशिरवाद मिलेगा तो आपको क्या करना है? देखिए यह उपाय करने के लिए आपको तीन ब्रहस पतिवार यह उपाय करना होगा तीन ब्रहस पतिवार का मतलब आप तीन ब्रहस पतिवार तामसिक भोजन नहीं कर सकते हैं गुटका, पान-मसाला, शराब, मदिरा ये सब आप बिलकुल नहीं खा सकते हैं। तीन ब्रिहस्पतिवार यह उपाय करने के बाद आपका राहु केतु हमेशा आपका साथ देगा। जो भी आप निर्नय लेंगे उस निर्नय से आपको फायदा पहुचेगा। बहुत ही आसान से उपाय हैं। आपको क्या करना है? ब्रिहस्पतिवार का जो दिन होता है, वो भगवान विश्णुजी का दिन होता है। आपको सुभा उठना है, नहाना है, धोना है, आपको पीले कपड़े पहनने है, क्योंकि भगवान विश्णुजी की पुजा में जब भी पीले कपड़े पहने जाएं, तो वो पुजा तुरंथ की तुरंथ सिद्ध हो जाती है। आपको पीले कपड़े पहने एक लोटा लेना है. तामबे का लोटा लीजिए, उसमें पूरा जल भर लीजिए, एक मुठ़्ी जीरा लीजिए. आप किसी भी पीपल के पेड के पास जाए. आप पीपल के पेड के पास क्यों जाना है? क्योंकि पीपल के पेड में भगवान विश्णु जी का वास होता है पीपल के पेड के पास जाए सबसे पहले ये जो जीरा आपने एक मुठी लिया है ये आपको पीपल पेड के दक्षिन तरफ बहा देना है दक्षिन तरफ आपने बहा दिया, अब ये एक लोटा लीजिये पीपल के पेड को अर्पित कीजिये, इस जल को पीपल पेड की साथ परिक्रमा कीजिये साथ परिक्रमा करते वक्त भगवान विश्णु जी का बीज मंत्र बोल दीजियेगा ओम नमो भगवाते वासुदेवायह नमा हम फिर से रिपीट कर दे रहे दोस्तों ओम नमो भगवाते वासुदेवायह नम इस बीज मंत्र का कम से कम आपको साथ बार जाप करना है जितनी बार आप चक्कर लगाएंगे, साथ बार उतना जाप करना है, यह उपाय आप लोग तीन से ब्रिहस पतिवार कर लीजिए तीन ब्रिहस पतिवार करने के बाद, आप खुद देखेंगे की आपके राहु केतु साथ देना शुरू कर देंगे, आप जो भी निर्नय लेंगे, उस निर्नय से आपको फायदा पहुचेगा शुक्रवार की शाम को शिवलिंग पर कच्चा दूध अर्पित करें और चीनी का दान करें साथ ही किसी कन्या को सफेद रंग की मिठाई दें ऐसा करने से कुंडली में शुक्र की स्थिती मजबूत होती है और भौतिक सुख सुविधाओं में व्रिध्धी होती है साथ ही नौकरी वव्यवसाय में उन्नती के योग बनते हैं तो दोस्तों इस वीडियो पर समाप्त करते हैं आपसे निवेदन है वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा